सोलो वर्सी स्क्वेड एक ऐसी जंग जिसको जीतना हमारे लिए मुश्कीली नहीं एकदम नामुम्किन होता है तो यहर देखो आज का यह वीडियो होने वाला है सोलो वर्सी स्क्वेड की टिप्स के उपर और जो लोग इस वीडियो को पूरा देखेंगे वो लोग इस वीडियो को पूरा ना देखने वाली स्क्वेड को अकेले ही मार देंगे और मुझे पता है आपके उपर आए दिन सोलो वर्सी स्क्वेड की मुची बता आती होगी जिसके अंदर कुछ लोग तो simple जाके zone में element होते होंगे या फिर कुछ लोग गलती से चारो बंदों के एकदम बीच में जाके फजाते होंगे चूकि सोलो वर्से स्कुर की situation में सामने वाले चारो बंदे आपको ऐसे धूंड रहे होते हैं साथ ही में भर-भर के like भी मिलेंगे और दिन बर जो कस्टम की बुलावे आएंगे वो अलग तो इसी लेकर आपको पूरी की पूरी square को अकेली मार रहे है ना तो फिर जल्दी से एक like कर दो और फिर देखो कमाल है ना और फिर उसके जश्ट बाद subscribe भी कर दो वरना देख लो भाई solo versus square चोड़ो आप लोग square versus solo भी बूल जाओ तो देखो solo versus square के लिए सबसे पहले बात करते हैं characters की है ना क्योंकि characters भी solo versus square में बहुत अगड़ा role play करते हैं तो भाई मुझे लगता है कि solo versus square clutch करने के लिए वुकॉंग character से ज्यादा अच्छा character कोई है नियबी तक और अगर आपको वुकॉंग को सही से चलाना आता है तो फिर तो ये मानलो कि आप 60% solo versus square को तो ऐसी जीच चुके हो चुकि वुकॉंग एक ऐसा एकलोता character है फिरी फैर का जिसको लेकर अगर आप चार बंदों के बीच में भी घुज जाओगे तब भी उन में से कोई भी आपको एक भी damage नी दे पाएगा और just suppose आपके उपर एक साथ दो बंदों ने रश कर दिया है तो भी आप simply एक बंदे को नौक करके फिर तुरंत घास बनके दूसरे बंदे को भी नौक कर सकते हो और solo versus square में सामने वाले चारो बंदे आपके पीछे पागलो की तरह पड़े होते हैं तो इसलिए उस टाइम पे आप लोग केली को भी अपने character combination में लगा ले ना और भाई खुश सोचो यार कि जब सामने चार बंदे होंगे तो आपके पास health की भी काफी दिक्कत हो सकती है तो इसलिए आपना जोटा character को भी लगा ले ना जिससे कि आप जैसी किसी बंदे को नौक करोगे तो वहाँ पे आपको 40-50 HP मिल जाएगी और लास्ट वाले स्लोट में मैक्सिम लगा लेना जिससे कि आप लोग medicate भी जल्दी लपेट पाऊगे और होगे आपका character combination तयार अब देखो जातर solo versus squad में होता क्या है कि जब सामने वाले 4 बंदों को देखते हैं कि भाई आप सामने की side बस एक ही बंदा बचाए तो फिर वो एकदम खुल के खेलते हैं और सभी के सभी player एक दूसरे से अलग-अलग हो जाते हैं तो उसी चीज़ का आपको फायदा उठाना है मतलब आपको कहीं ना कहीं जाके छुप जाना है ना और आप लोग map में ना कहीं पे भी छुप जाओ वहाँ पे एक ना एक बंदा तो कूथते कूथते आई जाएगा और जब एक अकेला बंदा आपको दिख जाए तो सबसे पहले आपको उसी वो टपकानी की planning करनी है लेकिन उस बंदे पर आपको तभी fire करना है जब आपको पता हो कि आप इसको पूरा का पूरा खतमी कर दोगे मतलब आपको एकदम छुप कर कम से कम किसी एक बंदे को तो पेट देना है और फिर वहां से दुबारा से लोकेशन चेंज करके दूसरी जिगह पर जाके छुप जाना है लेकिन कभी कभी क्या होता है कि दो बंदे ना एक साधा राते हैं ना तो उस टाइम पे आपको कैसे भी करके मतलब चाहे वुकॉंग बनो या फिर कुछ भी करो आपको किसी ना किसी एक बंदे को तो नौक करी देना है और एक बंदे को नौक करने के बाद आपको वहां से भाग जाना है ना और एक छोटा सा चकर लगा के दुबारा वही पर आ जाना है जहां पे आपने उस बंदे को नौक किया था और भाई सच बता रहा हूं जब मैं मतलब ऐसे भाग के उसी location पे वापिस आता हूँ न तो मुझे भाई जातर cases में एक ना एक बंदा तो उसी revive देता हूँ मिली जाता है क्योंकि भाई उसमें कुछ नहीं पता होता कि कौन सा बंदा कहां से आ जाए इसलिए आप लोग सिर्फ और सिर्फ नौक करने पे धियान लगाये करो है ना और घूम घूम के नौक वाले बंदे के पास वापिस पहुँच जाये करो है ना अगर उसको कोई revive देता हूँ दिख रहा है तो उसको इमार दे करो या फिर नहीं दिख रहा है तो उस नौक वाल बंदों को चकमा दे के भाग पाओ और लोकेशन को भी आपको कभी भी रिवील नियों ने देना है जिससे कि सामने वाले बंदे आपको धूरते रहे और आप उनको पीछल जाके मारते रहो लेकिन हाँ एक चीज का और ध्यान रखना कि सोलो वर्सी स्क्वेड करते समय जोन को चोटा मत होने देना उससे पहली बंदों को मारने कोशिश कर लेना क्यूकि अगर एक बार जोन चोटा हो जाता है तो फिर सोलो वर्सी स्क्वेड करना एक तरीके से इंपॉसिबल ही हो जाता है इसलिए जोन को भी ध्यान में रखना ये निकी भाई कहीं पर जाके बैठ चुपके और वहां से निकली निरे अब देखो आपको तो पता यह है कि अगर आप चाहो तो एक टाइम पर आप लोग एक गन से किसी एक बंदे को मार सकते हो या फिर दो बंदों को मार दोगे लेकिन अगर आपको गरनेड का सही से यूज करना आता होगा तो फिर आप लो नौक करके उसके बगल में फेक के भाग जाए करो जिससे कि उसको कोई भी वंदा रिवाइब देने की सोचेगा भी नी और अगर आप मेर से पूछोगे कि सोलो वर्सी स्कुएड क्लच करने के लिए बैस्ट सौर्ट रेंज की गन बताओ है ना तो मैं आपको सिंपली दो का नाम बताऊंगा तो सबसे पहली गन है MP40 और सेकेंड है M1887 तो अगर आपको इन दोनों से अगर आपको स्प्रे करके मारना आता है बंदों को तो आप लोग अराम से सोलो वर्सी स्कुएड को क्लच कर सकते हो बस आपको पेशेंस के साथ खेलना है और रश नी करना है और आप लोग को चुप-चाप कवर में रह रहे के बंदों को मारना है और अगर आपको मेरी साथ खेलना है या फिर मेरी फ्रेंड लिस्ट में आना है तो आप लोग सिंपली इंस्टाग्राम पर आओ वहां पर फॉलो करो और अपनी यूईड मुझे मैसेज कर दो मैं वहां से कर लो मिलता हूं मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई